नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार मुस्को न्यूज़ में। दोस्तों, यूपी upsssc के खिलाफ छात्रों ने मोर्चा खोल दिया है और सभी छात्र जो है ना वो बिल्कुल एकजुट हो चुके हैं। और देखिए, ये होना बहुत ज़रूरी भी था। जब तक छात्र एकजुट नहीं होंगे तब तक इस आयोग में कोई बदलाव आपको देखने को नहीं मिलेगा। और भैया, अब है चुनावी वक्त, तो इस स्थिति में अगर आप एकजुट हो जाते हो तो अवश्य हंड्रेड परसेंट आपको जो है इस आयोग के अंदर बदलाव देखने को मिलेगा। ठीक है दोस्तों, दोस्तों ये न्यूज़ है, ये जो पत्र लिखा गया है ना, ये लिखा गया है मुख्य सचिव के लिए और इसको प्रयागराज के जो डीएम साहब हैं, जिलाधिकारी महोदय हैं, इनके द्वारा मुख्य सचिव तक इस पत्र को पहुंचाया जाएगा। और इस पत्र में साफ-साफ यूपी upsssc की शिकायत की गई है। जितनी भी यूपी upsssc की भर्तियां लंबे समय से पेंडिंग है, जिनके रिजल्ट जारी नहीं हो रहे, जिनका DV नहीं हो रहा, जिनका, अ, टाइपिंग नहीं हो रही, मतलब जिस परीक्षा में जो भी दिक्कत है, और हर परीक्षा को आयोग ने किसी ना किसी कारण से अटकाया हुआ है, तो इसी की शिकायत छात्रों ने की है। और विषय क्या है, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की विगत पाँच वर्षों की कार्यप्रणाली के तहत, इसके तहत जो है विज्ञापित भर्तियों की प्रगति रिपोर्ट की समीक्षा के संदर्भ में। ठीक है दोस्तों, दोस्तों ये जो नोटिस लिखा गया है, देखिए ये है, श्रीमान जी आपको सादर अवगत कराना है कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के तहत वर्ष 2016 से लेकर अब तक कुल 19 भर्तियां लंबित हैं। वर्ष 2016 में इस आयोग से विज्ञापित तमाम भर्तियां अब तक पूरी नहीं हो सकी हैं, जो इस आयोग की कार्यप्रणाली पर सवाल खड़े करता है। महोदय, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग राज्य सरकार के विभिन्न विभागों के लिए तृतीय व चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारियों का चयन करने का कार्य करता है। प्रदेश के 20 से 21 लाख युवा इस आयोग की लेट लतीफी कार्यप्रणाली से प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित होते हैं, जो इस आयोग के तहत आने वाली भर्तियों के माध्यम से राज्य सरकार की नौकरी पाने की चाह रखते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इस आयोग से जो छात्र हैं बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं। और छात्रों की पहली मांग क्या है, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के तहत 2016 से लेकर अब तक विज्ञापित भर्तियों की प्रगति रिपोर्ट की समीक्षा। दूसरी जो मांग है दोस्तों वो है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा भर्तियों में लेट लतीफी का कारण, ठीक है, और उनकी समीक्षा व उन कमियों का संज्ञान लेकर उनमें सुधार किया जाए। तीसरी मांग है आयोग द्वारा वर्ष 2016 से अब तक विज्ञापित सभी लंबित भर्तियों को अविलंब, मतलब बिना देर करे पूरा किया जाए। बिल्कुल सही बात दोस्तों ये। और चौथी जो मांग है, यूपी upsssc में मॉडल एग्जाम कोड लागू किया जाए, जिससे इस आयोग से विज्ञापित होने वाली प्रत्येक भर्ती एक वर्ष के भीतर पूरी की जा सके।
दोस्तों, इस आयोग से वाकई में छात्र इतने परेशान हो चुके हैं, मतलब कोई सुनता ही नहीं है। एक भर्ती के परिणाम के लिए छात्र 15 से 20 बार धरना देता है, तब कहीं जाकर उनका परिणाम जारी होता है। तो भैया आप सभी को एकजुट होना पड़ेगा और ये पत्र, इस तरह के ज्ञापन आपको सौंपते रहने पड़ेंगे, तभी यूपी ट्रिपल एस सी में कुछ बदलाव होने के संकेत मिल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये खबर है यूपी ट्रिपल एस सी के, की भर्तियों पर एक पत्र के संबंध में। और मुझे किसी भर्ती के बारे में या परिणाम के बारे में कोई भी जानकारी अगर मिलती है तो आपको सबसे पहले एकदम ऑथेंटिक जानकारी मेरे चैनल पर दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।